हेलो दोस्तो मैं हूँ मीर और आज मैं एक्स्प्लेन करने वाला हूँ एक सची घटना पर बनी हाइस्ट मूवी स्टेंडर को जो 2003 में आई थी अगर इस मूवी की रेटिंग की बात की जाए तो इस मूवी को IMDB पर 7 out of 10 की शांदार रेटिंग मिली है और मुझे भी ये मूवी बहुत पसंद आई सो विदाउट वेस्टिंग मच टाइम चलते हैं सीधा विडियो की तरफ मूवी की शुरुवात होती है 1970 साउथ अफरीका में पहले हमें जोहानसबर्ग शहर दिखाया जाता है वहाँ एक तरफ खुपसूरत और साफसूतरे घर बने हुए थे जहां गोरे लोग रहते हैं वही दूसरी तरफ गंदी जोपड़ पटिया भी थी जहां काले लोग रहते थे आपको पहले ही बता दू उस समय साउथ अफरीका में गोरे और काले लोगों का रेसिजम अपने चरम पर था काले लोगों को साफसूतरे शहर में रहने की इजाज़त नहीं थी उस समय निलसल मंडेला भी जेल में थे अब उसी दिन एक कार बहुत तेजी से सभी रूल तोड़ते हुए जा रही थी उस कार में आंद्रे स्टेंडर और उसका दो स्कोर बैठे थे उन्हें जल्दी से कहीं पहुचना था लेकिन फोड़ी दूर जाने के बाद एक पोलिस वाला उन्हें रोकता है लेकिन आंद्रे को देखते ही वो सौरी बोलने लगा दरसल आंद्रे पोलिस ओफिसर है वो अभी कैप्टन की पोस्ट पर है उस पुलिस वाले से थोड़ी देर बाद करने के बाद दोनों आगे बढ़ गए थोड़ी देर बाद हमें पता चला कि आज आंदरे की शादी है फिर अचाना की कोर सबको इखटा करके स्पीज देता है दरसल ये आंदरे की दूसरी शादी थी इसलिए कोर उसे इस बार अपनी शादी पर ध्यान देने बोल रहा था आंदरे की शादी बेकी नाम की लड़की से हो रही थी आंदरे की रेपूटेशन पोलीस में बहुत अच्छी है और उसके डैड भी आर्मी में जनरल रहे चुके है इसलिए वहाँ पोलीस और आर्मी के बड़े-बड़े ओफिसर भी आये थे आंदरे और उसकी नई वाइफ बेकी भी बहुत खुश लग रहे थे अब कुछ दिन बाद आंदरे और कोर एक अपार्टमेंट में इन्वेस्टिकेशन कर रहे थे वहाँ एक औरत का खोन हुआ था थोड़ी जाच परतार करने पर आंदरे को समझ में आया उस घर में कोई बच्चा भी था मतलब किसी ने उस औरत को मार कर उसके बच्चे को किन्नैप किया है लेकिन थोड़ी देर बाद आंदरे कोर को वहाँ का इंचार्ज बना कर चला जाता है क्योंकि आज उसकी अपनी वाइब के साथ डेट है रात में बेकी निउस डेक रही थी जिसमें बताया जा रहा था ब्लैक लोग जगा जगा पर प्रोटेस्ट कर रहे है उन लोगों ने बहुत सी गवर्मेंट बिल्डिंग को आग भी लगा दी अगले दिन भी एक प्रोटेस्ट होने वाला है जिसके लिए प्रशाशन ने शहर के सभी इंटरेंस को ब्लॉक कर दिये अब कल जो प्रोटेस्ट होने वाला था उसके लोग शहर में ना आ जाए इसलिए कल शहर के सभी पुलिस वालों को राइट ड्यूटी पर लगा दिया गया है बेकि इस बारे में अंदरे से पूछती है लेकिन अंदरे कुछ खास जवाब नहीं देता क्योंकि उसे तो यामा काटा करना था अगले दिन आंदरे और कोर राइट ड्यूटी करने पहुचे दोनों को देखकर साफ नजर आ रहा था कि दोनों ये ड्यूटी पहली बार कर रहे है वहाँ एक आदमी हतियार बाट रहा था वो अंदरे को शौट गन और असली बुलेट देता है ये देखकर अंदरे काफी शौक हुआ क्योंकि ऐसे प्रोटेस में बाद बिगडने पर रबर बुलेट चलाई जाती है जिससे सामने वाले को चोट्टो लगती है लेकिन उसकी जान नहीं जाती लेकिन उस आदमी और बाकी लोगों को कोई फरक नहीं पढ़ रहा था अब थोड़ी देर बाद ही प्रोटेस्टर उनकी तरब बढ़ने लगे वो सब निलसल मंडेला के सपोटर है वो सब निलसल मंडेला को जेल से बाहर निकालने वहाँ दो लड़के किताबे लेकर आए और उनमें आग लगा दी लेकिन एक ओफिसर उस लड़के को बुरी तरह पीटने लगा वहाँ एक रिपोटर भी था जो इस पिटाई को अपने कैमरा में रिकॉड कर रहा था लेकिन बड़े ओफिसर उस रिपोटर के कैमरे में से रिल निकाल लेते है ताकि यहाँ जो कुछ भी हो रहा है उसकी असलियत बाकी लोगों को पताना चले फिर एक ओफिसर सभी को वापस जाने की वार्निंग देता है लेकिन उसकी वार्निंग से कोई खास फर्क नहीं तब बाकी ओफिसर भीड में गैस ग्रेनिट छोड़ते है लेकिन कुछ लोगों ने उसे उठाकर वापस ओफिसर की तरफ फेक दिया तब एक ओफिसर अपने कुट्टे को ले जाकर उस लड़के को कटवाता है जिसने ग्रेनिट उनकी तरफ फेक था वहां का मामला पर अटैक करने का बहाना मिल सके क्योंकि बाहर के लोगों को कौन बताएगा कि पहले फोर्स ने ही प्रोटेस्टर पर गोलिया चलाई अब कुछी मिंटों बाद ब्लैक लोग ऑफिसर पर पत्थराओं करने लगे एक ओफिसर लगातार उन लोगों को रुकने बोल रहा था लेकिन लोग काफी भड़क गए थे पत्थराओं में एक ओफिसर को चोटा गई इसलिए ओफिसर्स ने सीधा लोगों पर शूट करना शुरू कर दिया वहां कि अफरत अफरी देखकर आंधरे को कुछ समझ नहीं आ रहा था क्योंकि उसने ये सब पहली बार देखा था वो उसने कुछ और गोलिया चला दी जब शाम को सब शांत हुआ तो वहां बहुत सारे ब्लैक लोगों की लाशे पड़ी थी लोग बुरी तरह जखमी थे जो बस रेसिजम के खिलाफ आवाज उठा रहे थे दूसरी तरह फोर्स भी अभी तक वही थी आंधरे वहां शांत खड आने लगा तब आंधरे ने जोर से चिलाया और वहां से चला गया उस रात आंधरे अपने डैट के घर गया वो काफी परेशान था वो अपने डैट से पूछता है आखिर क्यों हमेशा बेकसूर लोग मारे जाते है क्योंकि आज उसने खुद एक बेकसूर को मारा था तब उसके डैट केते हैं अगर वो उन्हें नहीं मार थे तो प्रोटेस शुरूर है था और एक दिन ब्लैक लोग उन पर कब्जा कर लेते और उन्हें मार देते updates लेकिन आंधरे के मटाबिक एक ब्लैक लोग यहां कब्जा जुरूर करेगे लेकिन क्या पता वह उनके जैसे ना हो लेकिन उसके डैड ये मानने तयार नहीं थे अंदरे समझ गया था उसके डैड भी एक racist है जिनहें काले लोगों को मारने में कुछ भी गलत नहीं लगता इसलिए उनसे बात करने में कोई मतलब नहीं है उस रात आंदरे रात भर सो नहीं पाया और सोता भी कैसे क्योंकि उसने एक निहत्ते लड़के को मारा था जो सिर्फ अपने हक के लिए लड़ रहा था वो भी बिना किसी हतियार के सुबा होते ही आंदरे अपने ऑफिस गया और कल के मामले की फाइल ढूनने लगा फाइल में कल मरने वालों की फोटो और इंफर्मेशन थी उसने जिसे मारा था आंदरे उसकी डीटेल अपने पास रख लेता है फिर वो अपने सीनियर के पास गया क्योंकि अब उसे प्रोटेस में ड्यूटी करना उनके काम का हिस्सा है काफी ओफिसर को ये ड्यूटी पसंद है तो ये ड्यूटी वो करते रहे सीनियर उसे समझाने की कोशिश कर रहा था कि वो अपने करियर में बहुत अच्छा कर रहा है उसने अपनी एक रेपूटेशन बनाई है वो फोर्स में सबसे यंगेस कैप्टन है लेकिन प्रोटेज ड्यूटी ना कर नंगा नाच रहा था वो काफी परेशान था क्योंकि लोगों को मारना उसका डिपाट्मेंट घटिया रिजन डेकर जस्टिफाई कर रहा था अगले दिन आंद्रे जब पुलीस इस्टेशन गया तो उसने देखा पुलीस इस्टेशन एकदम खाली है एक काउंटर पर ब लड़की की फोटो देख रहा था और उसने लंच करने से मना कर दिया तभी उसे एक आईडिया आया वो तुरंती बाहर गया रास्टे पर एक पुलीस वाला बैठा था तब आंद्रे उसके पीछे से गया थोड़ा चलने के बाद उसे एक बैंक दिखाई दिया पुलीस इस ही है इसलिए थोड़ी देर सोचने के बाद आंद्रे अंदर चला गया अंदर वो एक बुड़ी औरत को धक्का देते हुए काउंटर पर पहुचा और कैशियर के सामने गन निकाली और गन को अपने बलेजर में चुपा लिया कैशियर डर गई और उसे पैसे देने लगी त कैशियर बाहर आकर गार्ट को उसका हुलिया बताने लगी लेकिन तब तक आंद्रे काफी दूर निकल गया था थोड़ा आगे जाने पर उसे एक काला बच्चा दिखाई दिया जो निउस पेपर बेच रहा था एक निउस पेपर के बदले आंद्रे ने उसे बैंक से चुर फिर थोड़ी देर बात करने के बाद दोनों यामा काटा करने लगे अगले सीन में आंद्रे फिर से एक बैंक में था वहाँ उसे दो लोगों के बात करने की आवाज आ रही थी उसमें से एक हस्ते हुए बता रहा था कि कल के प्रोटेस में उनके बस दो लोग मरे जबकि 200 फ्लैक लोग मारे गए ये बता कर वो आदमी जोर जोर से हसने लगा तब आंद्रे ने देखा उस बैंक में CCTV कैमरा भी लगे है फिर उसने उस कैशियर को देखा जो ये सब बाते कर रहा था नंबर आते ही उसने आंद्रे को अपने पास बुलाने का इशारा किया और अगले और उसके दोस को अपोइंड किया गया मतलब आंद्रे खुद चोरी करेगा और खुद को ही पकड़ने का नाटक करेगा फिर आंद्रे बेकी को लंच पर ले गया और उसे एक बहुत महेंगी गड़ी गिफ्ट की क्योंकि अब आंद्रे का हुलिया नोटिस हो गया था इसलि क्योंकि आज उसका दिन खराब था उसे देखकर वो केशियर एकदम हैरान थी आंद्रे उससे पूछता है उसने क्या देखा था तब वो केशियर हैरानी से कहती है उसने उसे देखा था मतलब चोर उसके जैसा था ये सुनते ही वहां मौजु सभी लोग हसने लगे उस केश वह एरपोर्ट लुटेगा क्योंकि एरपोर्ट में foreign exchange window होती है जहां हर रोज 1000 डॉलर और अलग-अलग currency exchange होती है अगली बार जरूर वह एरपोर्ट में चोरी करेगा को और को इस बात पर यकिन नहीं होता लेकिन आंद्रे बार-बार इसी बात पर जोर दे रहा था दरशल आ एक बैंक की चोरी के समय का CCTV फुटेज देखकर कोर को चोर के हाथ में एक घड़ी दिखाई दी अगले ही सीन में हम देखते हैं पोलीस ने एक आदमी को पकड़ा जो काफी हद तक आंदरे के जैसा दिख रहा था और उसके हाथ में वो घड़ी भी दिख रही थी तब कोर आंदरे को नाम से पुकारता है और उसे सरेंडर करने कहता है तब आंदरे कुछ विरोध नहीं करता कोर को मिलाकर उसे पकड़ने 90 पुलिस वाले लगे थे तब आंदरे कहता है उन्हें इतना टाइम क्यों लगा कोर कहता है क्योंकि वो उसके जितना अच्छा पुलिस वाल पहले आंद्रे को अपने स्टेट्मेंट देने कहता है तब आंद्रे खड़ा होकर कहता है हां उसने बैंक लूटे है और उसने निहत्य ब्लैक लोगों को भी मारा है लेकिन जज कहता है ब्लैक लोगों की मौट से इस कोट को कुछ लेना देना नहीं यह देखकर आंद्रे एक साल की सजा सुनाता है ये सुनते ही बैकी आंदरे के फादर और कोर बहुत दुखी हो गए लिकिन आंदरे के चेहरे पर कोई पच्चतावा नहीं था जबकि उसकी सजा कम हो सकती थी क्योंकि उसने कभी किसी इंसान को नुकसान नहीं पहुचाया फिर आंदरे को जेल में लाय करते हैं अंधरे ली को पहले से जानता था क्योंकि एक बार ली को उसके औफिस में लाया गया था फिर पीर कुछ समय बार बेकी ऑंधरे के डैड को उसका भेजा लेटर दिखा रही ही थी जिसमें आंधरे ने जेल से भागने का एक plan बनाया था लेकिन आंधरे के डैड इसके खिलाफ थे जबकि उस जेल में आंधरे को हफते में बस एक ही लेटर लिखने की परमीशन थी और उससे कोई मिलने भी नहीं आ सकता था बेकि आंधरे की मदद करना चाती थी लेकिन उसके डैड मना कर देते है क्योंकि उनके मुताबिक वो उस जेल से भाग नहीं सकता अगर आंधरे को जादा फर्क नहीं पड़ा फिर वो कोर के लिए एक लेटर लिखता है उस लेटर से हमें पता चला कि आंधरे को इस जेल में दो साल हो चुके है और अब उसे यहां मौजुद क्रिमिनल गलत नहीं लगते मतलब छोटे मोटे क्रिमिनल जैसे चोरी चकारी करने व एलेन ने पहली बैंक रोबरी अपने उंगली दिखा कर की थी मतलब कोट के अंदर हाट डाल कर सबको ऐसे दिखाया जैसे उसके पास गन हो तब आंधरे कहता है यहां से बाहर निकलने के बाद वो उसे लेने जरूर आएगा लेकिन एलेन कहता है नहीं भागने के बाद वो उसे लेने आएगा तब ली भी आया मतलब एलेन और आंधरे में कॉमपेटिशन होगा कि जेल से पहले कौन भागता है और जो भी भागेगा उसे दूसरे को लेने आना होगा जबकि आंधरे और ली एक ही टीम में है अब एक दिन जेल में फुटबॉल का मैच चल रहा था आंधरे अपनी जेम में को छुपाता है आंधरे और ली अलग लग टीम में थे लेकिन यहां उनका एक प्लैन था मैच शुरू होने के कुछी देर बाद आंधरे ली को मारता है जिससे उसके हाथ में चोटा गई तब कुछी देर बाद ली के टीम के लोगों ने आंधरे प को एक टक्कर मारी और अपनी जेब से कोई चीज निकाल कर उस गाट पर हमला कर दिया तबी आवा सुनकर बाकी के दो गाट भी अंदर आ गए लेकिन उन्होंने देखा आंधरे ने उस गाट को गन पॉइंट पड़ ले रखा था उसने कहा अगर उसने इस गाट को मार भी तब भी उसे यहां 30 साल रहना पड़ेगा लेकिन उसके मरने से उसके बीवी बच्चे यतीम हो जाएगे तब ही ली भी अंदर आया और बाकी गाट से उनकी गंचीन ली वो गाट काफी डर गए थे उन्हें लग रहा था वो दोनों अब उन्हें मार देगे लेकिन आंधरे ने कहा उन्हें बस उनके कार की चाबी चाहिए अगले ही सीन में हम देखते हैं आंधरे और ली उन गाट की कार से किसी के घर के पास आए मतलब वो जेल से भाग चुके थे फिर उस घर का एक मेंबर पॉलिस को कॉल करके कंप्लेन करता है कि ब्लैक वरकर्स यहां कुछ गड कि आंधरे जेल से भाग गया है वही जेल में गाट एलन को बुरी तरह मारते हुए उससे ली और आंधरे के बारे में पूछ रहे थे क्योंकि वो तीनों डोस्ट है इसलिए एलन को उनके बारे में जरूर कुछ पता होगा वही दूसरी तरफ आंधरे और ली उन पुलिस व खड़ा था उसे कुछ कहने की जरूरत नहीं थी वो कैशियर डरते हुए उसके पेपर बैग में पैसे डालने लगी उस बैंक में चोरी करने के बाद दोनों एक फाइस स्टार होटल में गए और वहाँ एक कमरा बुक किया वहाँ से आंधरे ने बेकी को कॉल किया जो उसके भागने की ही नियूस देख रही थी लेकिन उसने कॉल नहीं उठाया फिर आंधरे ने अपने डैट को कॉल किया लेकिन उसके कुछ बोलने से पहले ही उसके डैड ने कहा अगर वो आंधरे बोल रहा है तो उन्हें उससे कोई बात नहीं करनी बस वो दूआ कर सकते है उसे अकल आ जाए तब आंदरे ने कुछ नहीं कहा और फोन रख दिया रात में अपने निउस देखकर आंदरे अपना भेश बदल रहा था वो अपने मूच काट लेता है वो ली को भी भेश बदलने कहता है लेकिन ली बताता है उसे जरूरत नहीं क्योंकि पूलीस के पास उसकी क एलेन कुछ काम कर रहा था तबी उसे किसी की आवाज आई जब उसने सामने देखा तो वहां ली और एलेन खड़े थे और बाकी के लोग जमीन पर लेटे हुए थे क्योंकि उन दोनों के हाथ में गन थी मतलब अपने वादे की मुताबिक ली और आंदरे उसे लेने आए थ उन्हें देखकर एलेन बहुत खुश हुआ ली उसे गन देता है फिर तीनों बाहर चले गए बाहर निकल कर तीनों बहुत खुश थे ली पूछता है अब वो आगे क्या करने वाले है आंदरे कहता है वो इस करप सिस्टम को हिलाएगे ली को कुछ समझ नहीं आता तब एले था तब आंदरे गन दिखाते हुए सूटकेस भड़ने कहता है वहाँ अलग भेश में मौजूद था पैसे मिलते ही दोनों बाहर आए बाहर ली पहले से कार में उनका इंतिजार कर रहा था बैंकी सिक्योरिटी के पहुचने से पहले ही टीनों भाग गए कुछ दिर बाद वहाँ कोर अपने ऑफिसर्स के साथ पहुचा पुलिस वाले उस मेनेजर को आंदरे की फोटो दिखा रहे थे मेनेजर ने उसे पहचान लिया था यह जानकर पता नहीं वो खुश क्यों होने लगा क्योंकि उन्हें आंदरे स्टेंडर ने लुटा है वही दूसरी तरह लेकिन उसके कुछ बोलने से पहले ही आंदरे ने उसके सामने एक नोटो की गड़ी रखी और उनके लिए अच्छे सूट सिलने कहा अब उस टेलर को क्या फर्क पड़ता है उसके कस्टमर क्रिमिनल हो या आम इंसान उसने पैसे लिए और उनका माप लेने लगा अचानक त डिलर शॉप में एक स्पोर्ट कार की टेस्ट ड्राइव लेता है फिर सेल्समेन नीचे उतर कर उस कार की खोबिया बताने लगा लेकिन तभी एलन कार लेकर वहां से निकल गया सेल्समेन को ये समझने में काफी टाइम लगा कि उसकी कार चोरी हो गई फिर तीनों सफास कार की स्पीड चेक करते हैं वो कार भी उन्हें बहुत पसंद आई थी वही दूसरी तरफ कोर को अपने सीनियर से फटकार लग रही थी क्योंकि आंदरे की चोरिया बढ़ती जा रही थी और कोर उसे पकड़ने में अब तक नाकाम रहा है वही दूसरी तरफ तीनों फिर से भे बैंक में बनी एक सीक्रेट सेफ में चुपा रखे थे जिससे उनका जादा नुकसान नहीं हुआ दूसरी तरफ कार के रेडियो में तीनों उसी बैंक की न्यूस सुन रहे थे उन्हें भी पता चला कि मैनेजर ने जादा पैसा उसकी सीक्रेट सेफ में चुपाया था तब आंदरे तुरं थी एलेन को गाड़ी गुमाने कहता है वही कुछ समय बाद उस बैंक में पॉलिस के जाने के बाद मैनेजर उस बैंक में था लेकिन तबी आंदरे फिर उस बैंक में आया रात में आंदरे के घर में निउस चल रही थी कि स्टेंडर गैंग ने आज शहर की इसके ले ते पंदमें तुरं और्लों की एलेन के एक घर में उस सैंघ कर रहा है वह तुरंट ली के रूम में गया य उसे बोल रहा था ओड़ измен से प्यार करता है लेकिन फिर भी आंदरे उसे धमकाता है कि अब वो उनमें से एक हो गई है अगर उसने पोलिस को उनके बारे में कुछ भी बताया तो वो उसे छोड़ेगा नहीं एलन भी एक लड़की के उनके गुरूप में आने से खुश नहीं था लेकिन ली की वज़ा से वो कुछ बोल नहीं रहे थे वही ली तालिया को शान करता है अगले दिन वे गन की शौप के बाहर बैठे थे क्योंकि उन्हें और हतियारों की जरूरत थी आंदरे बाहर नजार रखता है फिर ली और एलन शौप में गए वो शौप को लूटने वाले थे ली वहां चुनकर आंदरे तुरंत अंदर गया ली ने अचानक उसे गोली मारी थी वो उसे मारना नहीं चाता था ये देखकर आंदरे खुश नहीं होता वो तुरंत उस और पर पट्टी बांधता है और एलन से बड़े हतियार लेने कहता है उन्होंने आज तक इतनी सारी चोरिया की लेकिन कभी किसी का खुन नहीं बहाया था अगली शाम को तीनों एक रेस्टरों में बैठे थे आंदरे नियूस पेपर पढ़कर सुनाता है उस औरत को शूट करने का इलजाम ली पर ही लगा फिर आंदरे बताता है उन्हें पकड़ने के लिए पुलीस ने एक नई को ऑफीस है उसकी बगल में ही एक बैंक भी है अगले सीन में वो एक चौक पर पहुंचे तीनों ने अपने भेश बदले हुए थे वो इस टास्पोर्स के ऑफिस के सामने से गुजरते हुए उसके बाजुवाली बैंक में गए बैंक को कुछ मिंटों में लूटा और टास् को उठाने लगा लेकिन आंदरे और एलेन उसे चोड़ कर चलने कहते हैं फिर एक सुनसान जगा पर तीनों अपने कपड़े बदल रहे थे तबी ली ने देखा उनके पीछे एक बुड़ा आदमी उन्हें देख रहा है वो उसे शूट करने गया लेकिन आंदरे ने उसे र रहा था एलेन और आंदरे पैसे लूट रहे थे और ली लोगों पर नज़ा रहा था लेकिन उन्हें कुछ जारा ही टाइम लगने लगा तब पता नहीं अचानक ली को क्या हुआ उसने अपनी मशीन गन निकाली और चट पर बने काच को शूट करने लगा जिस सारे काच न पाहर निकल कर उन पर शूट करता है लेकिन गन से काम नहीं बनता इसलिए आंदरे मशीन गन से पोलिस की कार पर शूट करता है कुछ देर बाद तीनों एक सुनसान जगा पर अपनी कार और कपड़े बदलते है एलेन अभी तक ली से नाराज था और ली को भी समझ नहीं आ सन कर रहे थे क्योंकि जो स्टेंडर गेंग कर रहा है वो कई लोग करना चाते है और उन लोगों में बहुत हिम्मत है क्योंकि उन लोगों ने एक ही बैंक बार बार लुटा है जिसके लिए हिम्मत चाहिए सब लोगों के अलग-अलग मत थे फिर हम बेकी को देखते है वो आंदरे वो आदमी नहीं रहा लेकिन आंदरे कहता है वो उससे प्यार करता था और वो भी उससे प्यार करती थी लेकिन बेकी को यहाँ अपनी छोटी मोटी आम जिन्दगी बहुत पसंद है इसलिए उसने आंदरे के साथ जाने से मना कर दिया लेकिन आंदरे को पूरा यकीन था बेकी उसके साथ जरूर आएगी अगली सुभा वो नाश्टे के टेबल पर ली और एलेन से मिला आज वो काफी खुश लग रहा था वो तालिया से भी बहुत अच्छे से बात करता है फिर आंदरे उन दोनों से उनकी जिन्दगी के आगे के प्लैन पूछता है क्योंकि अ आंदरे उन्हें अपने प्लैन के बारे में बताता है उसने सभी की निव आइडेंटिटी का इंतिजाम कर दिया था और उसने सबकी फ्लाइट टिकेट भी अरेंज कर ली थी अभी उनके पास इतने पैसे है क्यों ना उनके पास इतना पैसा हो कि वो अपने पूरी जिन्द होता है लेकिन एलेन और आंदरे को अपने प्लैन पर पूरा भरोसा था इसलिए पोलिस ओफिसर के भेश में आंदरे एर्पोर्ट पर नज़ा रखने लगा रात में एलेन भी प्लैन पर काम कर रहा था क्योंकि ये उनका आखरी काम होने वाला था लेकिन ली तालिया के साथ पुल में इंजॉय कर रहा था और आंदरे उन्हें देख रहा था रात में जब दोनों यामा कटा कर रहे थे तब भी बाहर से आंदरे उन्हें देख रहा था तब पता नहीं अचानक उसे क्या हुआ आंदरे वहां से तुरंत ब्लैक लोगों की बस्ती में गया वहां जैसे ही वो बार में पहुचा, लोग उसे नफरत की नजरों से घूर रहे थे, बड़ी सीधी सी बात थी, यहाँ एक गोरे आदमी का आना कोई आम बात नहीं है, सब उसे ऐसे घूर रहे थे, जैसे उसे अभी कच्चा खा जाएगे, तब आंदरे कहता है, वो यहाँ रोबर्ट गुनी कुछ साल पहले एक प्रोटेस में पुलिस के हाथों मारा गया था, आंदरे को उसके बाप का नाम पता है ठेंबा में गुनी, और वो यही रहता है, तब एक आदमी ने ठेंबा को आवाज दी, और एक बुड़ा कमजोर आदमी छड़ी के सहारे चलते हुए एक कमरे से बाहर आया, उसे देखकर आंदरे ने बहुत नर्वस होते हुए कहा, उसने बहुत बड़ी गलती की, किसी को कुछ समझ नहीं आता, तब आंदरे कहता है, उसने ही उनके बेटे को मारा था, ये सुनकर वहाँ मौजू सभी लोग बहुत हैरान थे, अगले ही सीन में से आंदरे को बुरी तरह मार रहा था, और आंदरे भी चुप चाप मार खा रहा था, लेकिन आंदरे की हालत देखने के बाद थेंबा उसे और नहीं मार पाया, वहां मौजूद लोग चाहते तो आंदरे को आसानी से मार सकते थे, लेकिन वो लोग समझ गये थे, आंदरे क अपनी गलती का बहुत पच्टावा है वरना वो यहां खुच चल कर क्यों आता और थेमबा से माफी क्यों मांगता वो यहां नहीं भी आता तो वो उसका कुछ बिगाड नहीं सकते थे यह सब सोचते हुए वहां मौजुद लोगों को भी आंदरे से हमदर्दी हो गई थी शा क्योंकि अदरे स्टेंडर गैंग अब एरपोर्ट में रॉबरी करने वाली है इसका अंदाजा कोर ने पहले ही लगा लिया था क्योंकि एक बार आंदरे स्टेंडर को एरपोर्ट के बाहर देखा गया है तब यह अचानक तीनों को एक आवाज आई जैसे बाहर कोई है ली और एलेन अपने हाथ में गन लिये में डोर पर गए तभी दर्वाजे पर किसी ने अपना हाथ रखा अब जैसे ही तीनों बाहर गए उन्होंने देखा साइड में आंधरे जखमी हालत में पड़ा है तीनों उसे देखकर हैरान हुए कि आंधरे की ऐसी हालत किस ने की वही दुसरी तरफ एलेन बेकी को कॉल करता है फिर बेकी आकर अंधरे का ध्यान रखती है और उसे हाथ नहीं माननी और किसी बीज तरह उसे यहाँ से निकलने का रास्टा निकाल नहीं होगा क्योंकि वह हमेशा रास्टा निकाल देता है हाला कि बेकी फिर भी उसके साथ नहीं जाएगी लेकिन आंदरे यहां से जाए और अपनी एक नई जिन्दगी शुरू करे अब कुछ समय बद आंदरे ठीक हो चुका था वो एलेन के साथ याज देखने गया वो याज सोलर पैनल और लॉंग रेंज फ्यूल वाली थी मतलब वो याज बिना रुके काफी दिनों का सफर आसानी से तैय कर सकती है वो याज एलेन और आंदरे को बहुत पसंद आई क्योंकि उस याज के साथ उन्हें एक लड़की भी मिलने वाली थी जो हमेशा उस याज पर रहती है आंदरे कैश डेकर तुरंट उस याज को खरीड लेता है क्योंकि वो इस याज से साथ अफरिका से बाहर जाएगे अगले सीन में तालिया किसी दुकान से बहुत सारी बिक्नी चुरा कर भाग रही थी लेकिन तभी पीछे से आकर एक आडमी उसे पकड़ लेता है कुछ देर बाद उस दुकान के स्टोर रूम में कोर दिखाई दिया दरसल तालिया के पर्स में उन्हें ली और उसकी एक फोटो मिली इसलिए उन्होंने तुरंट पुलिस को कॉल कर दिया स्टेंडर गैंग बहुत फेमस हो चुका था और सभी को उन तीनों का चहरा पता है कोर उसे धमकाता है अगर उसने स्टेंडर गैंग के बारे में नहीं बताया तो वो उसे ऐसे चार्जेस लगा कर जेल में डालेगा कि वो कभी बाहर नहीं आ पाएगी मतलब आंदरे का डर बिलकुल सही साबित हुआ एक लड़की की वज़ा से वो सब फसने वाले थे वही दूसरी तरफ आंदरे और एलेन कहीं से वापस आ रहे थे आंदरे को डर था कि कर्मा नई जिन्दगी में भी उनका पीछा नहीं छोड़ेगा तब एलेन अपनी कहानी सुनाता है वो एक ब्लैक लड़की से प्यार करता था और वो लड़की किसी और से प्यार करती थी लेकिन इससे एलेन का प्यार कम नहीं हुआ उसने उस लड़की को अपने प्यार के बारे में कभी बताया भी नहीं फिर वो लड़की अपने boyfriend से pregnant हुई एलेन उसके लिए काफी खुश था लिकिन एक दिन पुलिस वालों ने उन दोनों को कही साथ में देख लिया और बेवजा ही दोनों को बुरी तरह मारने लगे उन्होंने उस लड़की को इतना मारा कि उसका बच्चा ही बाहरा गया फिर कुछ दीनों बाद एलेन ने स्टोर में चोरी की और उन पैसों से उस लड़की को इंग्लेंड बहिज दिया तब से ही उसे पुलीस औरी सिस्टम से नफरत हो गई पोलीस वो सिस्टम से पंगा लेने ही वो बैंक में चोरी करता है और जब उसे पोलीस पकड नहीं पाती तब उसे काफी अच्छा लगता है दूसरी तरफ ली घर में अकेला था और रात भी हो गई थी लेकिन एलेन और आंदरे अपने घर के बाहर पोलीस की नाकाबंदी देखकर एकडम शौक थे मतलब पोलीस को उनके ठिकाने के बारे में पता चल गया लेकिन खुश किसमती से उस समय एलेन और आंदरे घर पर नहीं थे वही अंदर ली को डॉर बेल सुनाई दी उसे लगा ताली आई है इसलिए वो दर्वाजा खोलने गया लेकिन तभी अचानक बहुत सारे लाइड जले पोलीस ने उसे चारो तरफ से गेड लिया था वो उसे सरेंडर करने बोल रहे थे ये देखकर ली भी काफी घबरा गया ली तुरंथी अंदर भागा उसके अंदर जाते ही पोलीस ने उस पर गोलिया चलाई लेकिन ली साइड होकर बच गया उसने तुरंथी अपनी गन ली और उपर जाने लगा वही बाहर थोड़ा आगे जाने के बाद आंदरे कार से उतरा उसे किसी भी तरह ली की मदद करनी थी जबकि एलन धीरे धीरे कार आगे बढ़ा रहा था आंदरे पोलीस से बचकर अंदर जाने का रास्टा ढूनने लगा लेकिन अंदर ली अपने दोनों हाथों में गन लिये सोफे पर बैड़ गया मानो जैसे उसे पता चल गया ह अब वो बच नहीं सकता उसका खेल खतम हो चुका है कुछ सेकेंड बाद ली दर्वाजा खोल कर बालकनी में गया और दोनों हाथों से पोलीस को शूट करने लगा ये एक खुट खुशी थी बहार से आंदरे ने भी ली को बालकनी में देखा लेकिन पोलीस वाले बहुत ज गया था एलन भी गंशोट की आवास सुनकर समझ गया कि क्या हुआ होगा वो पूछता है अब वो आगे क्या करे क्या वो याच पर जाए लेकिन आंदरे के मुताबिक अब उनका मेंशन पोलीस के कबजे में है जल्द ही वो फोन रिकॉर्ड से पता लगा लेगे उन्होंने याच ली है इसलिए पैसे देने के बाद भी वो याच पर नहीं जा सकते लेकिन उनके सामने एक और नाकबंदी लगी थी वहाँ कोर भी था लेकिन बतकिसमती से उसने आंदरे को देखा और आंदरे ने भी उसे देख लिया था तब आंदरे ने एलन को कार भगाने कहा इतनी तेजी से आगे बढ़ रहे थे कि पुलिस को कुछ समझ नहीं आया उनके पास आते ही पुलिस वाले उन्हें शूट करने लगे लेकिन वो बिजली की रफ्तार से उनके बीच से निकल गए पुलिस उन पर लगातार गोलिया चला रही थी लेकिन उन्हें गोली नहीं लेकिन उनके कार के पीछे का हिस्सा तूटकर रोट से टकरा रहा था वो लाइट बन करके आगे निकल गए थोड़ा आगे जाकर उन्हें कुछ किसान दिखाई दिये जो कुछ काम कर रहे थे दोनों ने वहाँ अपने कार रोकी और एक आदमी से गन पॉइंट पर उसकी कार और सीधा जाने की बजाए कार लेकर खेट में चले गए अगले सीन में सुबा हो चुकी थी और उन्होंने पॉलिस से अपना पीछा भी छोड़ा लिया था थोड़ी देर बाद गाड़ी से उतर कर आंदरे ली की मौत का जिम्मेदार खुद को समझने लगा क्योंकि अगर उसे जेल में ही छोड़ देता तो शायद आज ली जिन्दा होता लेकिन एलन कहता है आंदरे ने ली को उसकी जिन्दगी का सबसे अच्छा टाइम दिया है वो खुद को जिम्मेदार ना ठहरा है आंदरे काफी एमोशनल था वो कहने लगा वो दोनों ही उसके सबसे करीबी थे और उसे अच्छे से समझते थे लेकिन अब एलन को उसके साथ आने की कोई ज़रूरत नहीं लेकिन एलन कहता है वो हमेशा साथ रहेगे वो फिर से एक बोट लेगे लेकिन आंदरे कहता है वो उससे और खुद से जूट ना कहे क्योंकि अब सब खतम हो चुका था पोलि पॉलिस ने उसे कोई और समझकर गिरफतार किया ठाफिर शाम को एक बहेश बदल कर आंदरे उसके घहर गया और उसके husband का passport, birth certificate, ID और बाकी के document ले लिये और उसके हाथ में high court का एक envelope पकड़ा दिया अगले ही scene में आंद्रे अपना भेज बेडल कर airport में था जैसे जैसे वो आगे बढ़ रहा था पॉलिस officer उसका पीछा करने लगे जैसे ही आंद्रे counter पर पहुचा पॉलिस officer ने उसे हाथ उपर करके surrender करने कहा लेकिन आंद्रे ने पलटकर परेशान अंदाज में कहा फिड से नहीं फिर उसने अपना पर्स निकालते हुए कहा पॉलिस ने उसे कई बार गलत गिरफतार किया है अगर उन्होंने फिड से उसे हैरेस किया तो वो उनके खिलाफ केस कर देगा फि इस तरफ आंद्रे उन्हें newspaper की cutting दिखाता है जिसमें उसे मतलब मिस्टर जेंकिन्स को पुलिस ने आंद्रे स्टेंडर समझ कर गिरफतार किया था लेकिन अभी असली आंद्रे स्टेंडर नकली मिस्टर जेंकिन्स बन कर आया था ये सब देखकर पुलिस वाले बहुत था उसमें कामियाब रहा वही इस तरफ कोर जल्दी से एरपोर्ट की तरफ निकल रहा था लेकिन तब ही एक officer आकर बताता है वो गलत खबर थी उन्होंने आंद्रे समझ कर किसी और को पकड़ लिया था लेकिन कोर को कुछ गडबड लगी वो तुरंती एरपोर्ट जाने न वो उनसे बचकर आसानी से भाग गया अगले सीन में आंद्रे अमेरिका के किसी बीच पर बैठकर बीयर पी रहा था तबी वहाँ एक लड़की आकर उससे बात करने लगी क्योंकि शायाद उसे आंद्रे पसंद आ गया था कुछ देर बात करने के बाद वो लड़की वहाँ से चली गई वही दूसरी तरफ आंद्रे के डैट का नौकर उन्हें बताता है उनके लिए एक कॉल है वो पूछते हैं किसका कॉल है तब उस नौकर ने अपना सीर हिला कर बताया और वो समझ गए कि वो कॉल आंद्रे का है वही दूसरी तरफ से आंद्रे अलग आवाज और अलग accent में कोई और बन कर बात कर रहा था लेकिन उसके डैड को पता था वो आंदरे ही है फिर दोनों एक दूसरे का हाल चाल पूछने लगे दोनों बाप बेटे एक दूसरे से बात कर रहे थे और पुलिस वाले जो उनका फोन टेप कर रहे थे उन्हें कुछ समझ नहीं आ र करता है अब वो कोई गलत काम नहीं करेगा कुछ देर बार वहां से निकल कर आंदरे एक कार के वायर जोड़ कर उसे स्टार्ट करता है फिर जान बूच कर सिगनल तोड़ता है तब वहां मौजुद पुलिस वाले उसका पीछा करने लगे सामने वाले सिगनल पर आंदरे को रुखना पड़ा पुलिस वाले उसे बाहर आने बोल रहे थे तब आंदरे बाहर निकल कर कार के पास खड़ा हो गया लेकिन तब ही उसने देखा उन में से एक पुलिस वाला ब्लैक है तब दूसरा पुलिस वाला उसे चेक कर रहा था तब आंदरे जान बूच कर उससे पता नहीं उसे क्या हुआ लेकिन वो एक ब्लैक आदमी के हाथों ही मरना चाता था फिर हमें दिखाया जाता है पुलिस कैप्टन रहते हुए आंदरे ने 26 बैंक रोबरी की और जेल से भागने के बाद 6 महिनों में उसने 20 रोबरी और की एलन को पुलिस ने पकड़ लिया था सबको एक समान अधिकार दिलवाए और इसी के साथ ये मूवी भी यही खत्म होती है तो दोस्तो कैसी लगी आपको ये मूवी मुझे कमेंट करके जरूर बताए और अगर ये मूवी आपको पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करे अपने दोस्तों के साथ शेयर करे औ और ऐसी ही अमेजिंग मूवी के एक्स्प्लेनेशन देखने के लिए मेरे चैनल को सस्क्राइब करें तो मिलते हैं अगली बार किसी और अमेजिंग मूवी के एक्स्प्लेनेशन के साथ पीस आउट